दो प्रश्न आए हैं और दोनों का संबंध परामृत्यु से है। एक मित्र ने पूछा है, I am unable to get out of body experience during Amrit Samadhi, what should I do? एक अन्य मित्र ने पूछा है, परामृत्यु के सत्र में आज्ञा चक्र पर सफ़ेद प्रकाश का विस्फोट होकर आकाश में उड़ना अशरीरी अनुभव है क्या? ये विस्फोट क्या है? कृपा कर प्रकाश डालें। परामृत्यु को समझने के पूर्व थोड़ा मृत्यु को समझ लेना जरूरी है। मृत्यु में क्या होता है और जन्म में क्या होता है, क्योंकि परामृत्यु मृत्यु की ही छोटी सी घटना है। मृत्यु में जो हमारे शरीर के कई चक्र हैं, उनमें से तीन ऐसे चक्र हैं जहाँ से प्राण निकलता है या सूक्ष्म शरीर निकलता है। हमारा भौतिक शरीर है, इसमें पांच तत्व हैं, पृथ्वी तत्व, जल तत्व, अग्नि तत्व, वायु तत्व। ये चार तत्व माँ के गर्भ में मिल जाते हैं जो भ्रूण होता है। और जो पांचवा तत्व आकाश तत्व है, वो स्पिरिट वर्ल्ड से आता है, जिसको ईथर तत्व भी कहते हैं, जो सूक्ष्म शरीर आता है और उसके साथ ही आत्मा भी आती है और सामान्यतः नाभि चक्र से प्रवेश करती है, मणिपुर चक्र से प्रवेश करती है और फिर पांचवा तत्व जुड़ करके गर्भ में जीव बनता है और इस तरह नौ महीने के बाद जन्म होता है। करीब करीब तीन महीने का जब भ्रूण होता है तब प्रवेश उसका होता है। जो माताएं हैं वे अनुभव कर पाती हैं, जैसे ही वो प्रवेश करता है सूक्ष्म शरीर, जो भ्रूण है वो तीन महीने का करीब होता है, वो एक एक सौ अस्सी डिग्री करीब घूम जाता है। जैसे बच्चे का करीब करीब पहले पैर नीचे की ओर होता है, घूम करके फिर सिर नीचे हो जाता है। कभी कभी कुछ बच्चे खुराफाती होते हैं, तीन सौ साठ डिग्री घूम जाते हैं, फिर से पैर नीचे की ओर, और ये खेल चलता रहता है। और मृत्यु के बाद तीन मुख्य बिंदु हैं जहाँ से सूक्ष्म शरीर निकलता है। एक है नाभि चक्र, दूसरा है आज्ञा चक्र और तीसरा है सहस्रार चक्र। 99.9% या इससे भी ज़्यादा लोगों का प्राण नाभि चक्र से निकलता है, क्योंकि उसी चक्र से उनका प्रवेश होता है।
लेकिन कुछ सौभाग्यशाली लोग, साधक किस्म के लोग, उसमें से कुछ आज्ञा चक्र से निकलते हैं। आज्ञा चक्र से जिनका सूक्ष्म शरीर निकलता है वे मुक्त नहीं हुए, नियर मुक्त कह सकते हो। तो उनको यांत्रिकता के कारण भी कम से कम एक जन्म आना ही पड़ता है, फिर अपनी स्वेच्छा से चाहे जितनी बार आए, लेकिन नियम के अनुसार भी कम से कम एक बार तो आना ही पड़ेगा अंतिम पाठ सीखने के लिए। लेकिन जो सहस्रार से जिनका प्राण निकलता है, अब वे मुक्त होकर के यहाँ से विदा हुए। अब उनकी इच्छा पर है, जब चाहे आए, जब चाहे नहीं आए। किसी यांत्रिक नियम के अनुसार उनके लिए आना ज़रूरी नहीं है। और इस तरह इसीलिए उनको मुक्त कहा जाता है। और जो मुक्त लोग होते हैं वो विष्णु लोक में निवास करते हैं और उनका डेपुटेशन शिवलोक में भी हो सकता है, ब्रह्मलोक में भी हो सकता है, लेकिन डेपुटेशन होता है। जैसे मान लो कि वहाँ सृजन के लिए ब्रह्मा जी को ज़रूरत है कुछ बहुत हाईली डेवलप्ड सोल की, तो वहाँ से वो डेपुटेशन पर ले सकते हैं। लेकिन अगर वो ब्रह्मलोक में जा रहे हैं तो इसका ये मतलब नहीं है कि वो मुक्त नहीं है, बल्कि वो मुक्त हैं, उनका डेपुटेशन पर है। यूँ समझो कि जैसे कोई यूनिवर्सिटी है, हम पढ़ने के लिए जाते हैं और कुछ प्रोफेसर भी वहाँ होते हैं, तो प्रोफेसर पढ़ने के लिए नहीं वहाँ गए हैं, प्रोफेसर पढ़ाने के लिए गए हैं, उनकी अनिवार्यता नहीं है वहाँ पर जाना। ठीक ऐसे ही मुक्त पुरुष, संत पुरुष, बुद्ध पुरुष विष्णु लोक में जाते हैं और अधिकतर वहीं रहते हैं। फिर जब उनकी इच्छा होती है या विष्णु लोक के जो एल्डर्स हैं वे अगर समझते हैं कि धरती की अभी ऐसी स्थिति है कि किसी विशेष महापुरुष को वहाँ जाना है, ओशो को जाना है, नानक देव जी को जाना है, शिरडी के साईं बाबा को जाना है, भगवान महावीर को जाना है, तो उनका, उनकी इच्छा का आदर करते हुए वे पुनः धरती पर आते हैं और ये खेल चलता रहता है। तुमको जानकर आश्चर्य होगा कि जो देवों की पूजा करते हैं, देवताओं की पूजा करते हैं, वे मृत्यु के बाद उनके लोक में जाते हैं। अग्निलोक है, इंद्रलोक है, अलग-अलग लोक है, चंद्रलोक है, सूर्यलोक है, जो जिसकी पूजा करता है। इसलिए जो विष्णु की पूजा करते हैं वे भी विष्णु लोक जाते हैं, यद्यपि उनका मोहल्ला अलग है। और जो गोविंद के साधना करते हैं, निराकार निर्गुण गोविंद की साधना करते हैं, वे भी मुक्त होकर के विष्णु लोक में ही जाते हैं। लेकिन दोनों अलग-अलग, जो विष्णु को प्रेम करते हैं उनका एक अलग लोक है। अलग लोक नहीं है तो विष्णु लोक में ही, लेकिन विष्णु लोक में अलग अलग कह सकते हो, मोहल्ले हैं ऐसा कह सकते हो, कॉलोनीज है अलग अलग, लेकिन दोनों जाते हैं और फिर वहाँ से आते हैं। लेकिन जो शिवलोक में जाते हैं अधिकतर लोग जो नाभि चक्र से निकले हुए हैं वो शिवलोक में जाते हैं, और आज्ञा चक्र से जो निकले हुए हैं वो भी शिवलोक में जाते हैं, लेकिन एक एडवांस शिवलोक के सेवन पड़ते हैं, सात पड़ते हैं। शिवलोक में भी सात आ, कह सकते हो कि लेयर्स हैं, और जितना एडवांस कोई करता है उतना उसकी ऊंचाई पर उसका लोक होता है। और इसके लिए ज़रूरी है कि जैसे जो नाद साधना करते हैं, अनाहत नाद की साधना करते हैं, मृत्यु के बाद अगर नाद को पकड़े रहो तो जब तक पकड़े रहो तुम्हारी यात्रा ऊपर की होती रहती है। तुम्हारे साथ तुम्हारा स्पिरिट गाइड होता है, तुम्हारे साथ और भी एडवांस सोल होते हैं जो कि तुम्हें गाइड करते हैं। और जहाँ पर जाते हो, जैसे सबको पहले अग्निलोक से गुजरना पड़ता है, विद्युत लोक जिसको कहते हैं, वहाँ से चंद्रलोक, चंद्रलोक से सूर्यलोक, और इस तरह अनेक जो है वो रूट बिल्कुल फिक्स्ड है जिस रूट से तुम्हें जाना है। लेकिन जैसे मान लो अग्निलोक में गए, वहाँ से कोई ले गया तुमको अपनी सीमा तक ले गया, उसके बाद दूसरा आके रिसीव किया, फिर तीसरा रिसीव किया, और ऐसे ये खेल चलता रहता है। अब ये मृत्यु का विज्ञान है। अब परामृत्यु पर आ जाओ। जो मृत्यु में घटित होता है वो ऐसे भी होता है, क्योंकि चेतना ध्यान में कहाँ रहती है? आज्ञा चक्र में जाती है, वहाँ विश्राम करती है चेतना या ऊर्जा कह लो। और समाधि में ऊर्जा कहाँ रहती है? समाधि में सहस्रार चक्र पर रहती है। सामान्यतः ऊर्जा कहाँ रहती है? चेतना कहाँ कहाँ रहती है? विशुद्ध चक्र पर, जिसका बटन यहाँ पर कंठ में है। और प्रेम में जब तुम होते हो, या सब कॉन्शियस में होते हो, या फीलिंग में होते हो, अवचेतन में होते हो, तो चेतना हृदय चक्र पर रहती है। यहीं से तुम सपना देखते हो और यहीं से फीलिंग करते हो, यहीं से हिप्नोसिस पे जाते हो, और फिर जब शयन करते हो, नींद में जाते हो, तो नाभि चक्र पर अर्थात मणिपुर चक्र पर तुम वहाँ जाते हो। नींद में अनकॉन्शियस होते हो। जब हृदय चक्र पर आते हो तो सब कॉन्शियस होते हो, जब विशुद्ध चक्र पर आते हो तो कॉन्शियस होते हो, और जब आज्ञा चक्र पर आते हो तो कलेक्टिव कॉन्शियसनेस में होते हो, और जब सहस्रार चक्र पर आते हो तो यूनिवर्सल कॉन्शियसनेस में होते हो। ये करीब करीब विज्ञान है। तो जब सोते हो तो फिर नाभि चक्र पर तुम्हारी चेतना विश्राम करती है। इसलिए अगर सोने में बीच में नींद टूटे तो जरा ख्याल करना, आंखों के सामने जो रंग आएगा वो गोल्डन चक्र, गोल्डन रंग आता है, सुनहला, क्योंकि मणिपुर चक्र का रंग सुनहला है।
और ऐसे ही जब कभी समाधि से उठो तो जरा ध्यान देना, उसमें बैंगनी रंग दिखाई देगा, क्योंकि चेतना उस समय सहस्रार पर है। और अगर आज्ञा चक्र पर है तो, तो उस समय ध्यान देना, ध्यान के बाद खास करके उस समय तुम देखोगे इंडिगो कलर है, जामुनी रंग दिखाई देता है। और क्या रंग दिखाई दे रहा है इससे तुम जान पाओगे कि तुम्हारी चेतना, तुम्हारी ऊर्जा कहाँ पर है। इसलिए जब सो रहे होते हो, नींद में होते हो, तो फिर क्या होता है कि चेतना एक बिंदु पर आ जाती है। तो परामृत्यु का विज्ञान क्या कहता है कि चेतना सिकुड़ करके एक बिंदु पर ले आओ और उस बिंदु पर से छलांग लगाओ। इसलिए यहाँ भी परामृत्यु को जो प्रयोग कराए जा रहे हैं, तुमने देखा होगा कि तुम्हारी चेतना को एक बिंदु पर लाया जाता है, चाहे वो मणिपुर चक्र हो, चाहे आज्ञा चक्र हो, चाहे सहस्रार चक्र हो, लेकिन स्वाभाविक रूप से नींद में तुम्हारी चेतना एक बिंदु पर आ जाती है और वहाँ से फिर कभी तुम निकल जाते हो। जैसे तुमने सपना देखा होगा और अधिकतर सपनों में तुमने देखा होगा कि तुम उड़ रहे हो। कितने लोगों ने उड़ने का सपना कभी देखा है? हम्म, अधिकतर लोगों ने देखा है। तो ये उड़ना कोई सपना नहीं है, वास्तव में उस समय तुम उड़ रहे होते हो और उस समय तुम दृश्य जो देख रहे होते हो वास्तव में वो रियल दृश्य होते हैं और तुम उस समय उड़ रहे होते हो और किसी कारण से फिर तुम अंदर चले गए, चाहे किसी ने जगा दिया या नींद टूट गई या कुछ हुआ। तो एक जो मित्र पूछ रहे हैं कि हमने तो आ, आ, हमको नहीं अभी तक परामृत्यु की घटना घटी है, आउट ऑफ बॉडी एक्सपीरियंस नहीं हुआ, तो इसके लिए चिंता की बात नहीं है, क्योंकि सपने में तुम परामृत्यु का अनुभव कर ही चुके हो, आउट ऑफ बॉडी का एक्सपीरियंस कर ही चुके हो। अब इसी को जागते हुए आयोजित कराया जा रहा है यहाँ पर कि कैसे तुम देह से पार जाकर के अपने आप को देख लो। दो तरह की क्षमता हर व्यक्ति की होती है, अलग अलग व्यक्ति की होती है। जैसे कुछ लोग निपुण हैं अपनी चेतना को फैलाने में और कुछ लोग निपुण हैं अपनी चेतना को सिकुड़ाने में। अब जो चेतना को सिकुड़ाने में निपुण है उनके लिए आउट ऑफ बॉडी एक्सपीरियंस आसान है। वो चेतना को सिकुड़ा लिए, जैसे सलाह दी जा रही है, निर्देश दिया जा रहा है कि चेतना को सिकोड़ो सिकोड़ो, आराम से सिकोड़ लेंगे। लेकिन उस चेतना को फैलाने में तब इतने निपुण नहीं हो सकते। इसलिए समाधि क्या है? चेतना का फैलाव है। नींद क्या है? चेतना का सिकुड़ाव है। ये परामृत्यु क्या है? चेतना का सिकुड़ाव है। जैसे मृत्यु के समय क्या होता है? मृत्यु के समय तुम्हारी चेतना सिकुड़नी शुरू हो जाती है, नीचे अंगूठे से सिकुड़नी शुरू हो गई।
इसलिए अधिकतर लोगों को मृत्यु का आभास हो जाता है कि काउंटडाउन शुरू हुआ। अधिकतर लोगों को थोड़ा अगर ध्यान दो तो। और जैसे ही चेतना ऊपर की ओर सिकुड़नी शुरू हो जाती है, कभी बहत्तर घंटे पहले, जो बहुत संवेदनशील हैं, छः महीने पहले आभास कर सकते हैं कि अब मेरी चेतना धीरे धीरे सिकुड़नी शुरू हो गई है। इसलिए एक संत फोरकास्ट कर सकता है कि आज से छः महीने बाद अब हम शरीर छोड़ देंगे। जरा सा संवेदनशील, उसके तरीके भी हैं जानने के। छः महीने पहले तुम जान सकते हो कि अब छः महीने के भीतर मेरी मृत्यु होने वाली है। बल्कि बहुत संवेदनशील हो तो जिस दिन से चेतना सिकुड़नी शुरू हुई उससे 180 दिन जोड़ करके डेट भी बता सकते हो कि इस डेट को अब मेरा शरीर छूटने वाला है। तो मूल बात यह है, महत्वपूर्ण बात यह है कि जैसे चेतना सिकुड़नी शुरू होती है तुम्हारे सारे दर्द समाप्त हो जाते हैं। इसलिए कभी-कभी लोगों को देखोगे बीमार हैं, हॉस्पिटल में है और रिकवरी शुरू हो गई और लोग कहते हैं अरे अब अब लगता है अच्छे हो जाएंगे, और फिर सडनली देखो कि विदा हो गए। अधिकतर मैंने देखा है हमारे लोगों का अक्सर फ़ोन आता है कि बाबा अभी इम्प्रूवमेंट शुरू हो गया, मैं थोड़ा सतर्क हो जाता हूँ क्या सडनली इम्प्रूवमेंट शुरू हुआ, मतलब अब जाने की बेला आ गई। और फिर वो कहते हैं कि पता नहीं कैसे क्या हुआ, इम्प्रूवमेंट हो, होना शुरू हो गया था, फिर कैसे चले गए। आश्चर्य होगा तुम्हें कि मृत्यु और जन्म दोनों को बड़ा आनंददायक परमात्मा ने बनाया है। सामान्यतः हम सोचते हैं कि मृत्यु बड़ी कष्टदायक है, जन्म बड़ा कष्टदायक है। नहीं, ऐसा नहीं है। बहुत ही गर्भ में बड़ा आनंद है। उसी तरह से मृत्यु बड़ी आनंददायक है। चाहे कितना भी भयंकर रोग हो, कैंसर ही क्यों ना हो, लेकिन जब मृत्यु शुरू हो जाती है बहत्तर घंटे पहले, या किसी को आभास होता है अड़तालीस घंटे या चौबीस घंटे, करीब करीब चौबीस घंटे पहले तो हो ही जाता है, तो सारे दर्द खत्म हो जाते हैं। जैसे ही चेतना ऊर्ध्वगामी शुरू हुई, सारे दर्द से तुम मुक्त हो गए। लेकिन फिर भी लोग क्यों कहते हैं मृत्यु कष्टदायक है? क्योंकि अधिकतर मृत्यु रोग से होती है, अधिकतर रोग में कष्ट होता है। तो सोचते हैं जब रोग कष्टकारी है तो मृत्यु भी कष्टकारी है। नहीं, मृत्यु कष्टकारी नहीं है। तो ऐसे ही जैसे चेतना सिकुड़ती है और एक बिंदु से, जैसे मैंने बताया, सामान्य लोगों की चेतना नाभि चक्र से निकल जाती है, कुछ सौभाग्यशाली है उनकी आज्ञा चक्र से, जो परम सौभाग्यशाली है उनकी सहस्रार से निकलती है। लेकिन जब चेतना सिकुड़ती है जैसे मृत्यु में और एक बिंदु से निकलती है, ऐसे ही परामृत्यु में, आउट ऑफ बॉडी एक्सपीरियंस में चेतना सिकुड़ती है और सिकुड़ करके या तो नाभि चक्र पर आ जाए, या तो आज्ञा चक्र पर आ जाए, या सहस्रार चक्र पर आ जाए, और वहाँ से चेतना निकल जाती है। तो जो चेतना सिकुड़ाने की कला में निपुण है उनके लिए आउट ऑफ बॉडी एक्सपीरियंस बड़ा आसान है, तो उनको खुश होना चाहिए। जिन लोगों को परामृत्यु की घटना घट रही है, चेतना सिकुड़ रही है, क्योंकि आए हो अमृत समाधि में एक सत्र परामृत्यु का है, तो इस अनुभव के लिए आए तो तुम्हें खुश होना चाहिए, दुखी नहीं होना चाहिए। लेकिन अब जो चेतना फैल फैलाने में जो निपुण है, अब उनके लिए आउट ऑफ बॉडी एक्सपीरियंस ज़रा मुश्किल है, क्योंकि उनकी चेतना तो फैलती है। जैसे ही वो सिकुड़ने की का निर्देश दिया जा रहा है, तुम तो समाधि में जा रहे हो, तुम तो ऊपर जा रहे हो, और ऊपर जा कर के समाधि में तुम्हारी चेतना फैल रही है, तो उनके लिए समाधि ज़्यादा संभव है, आउट ऑफ बॉडी एक्सपीरियंस ज़्यादा कठिन है। जिनके लिए आउट ऑफ बॉडी एक्सपीरियंस ज़रा सहज है, उनके लिए समाधि ज़रा कठिन काम है। तो जो जिनको नहीं हो रहा आउट ऑफ बॉडी एक्सपीरियंस, जैसे कि मित्र ने कहा है, उनको और ज़्यादा खुश होना चाहिए, क्योंकि वे समाधि में निपुणता है उनकी, आउट ऑफ बॉडी एक्सपीरियंस के लिए उनकी निपुणता नहीं है। तो दोनों स्थितियों में तुम्हें खुश होना चाहिए। जिनको अनुभव हो रहा है उनको खुश होना चाहिए कि जो अनुभव करने आए तो अनुभव हो गया, और जिनको नहीं हुआ उनको ज़्यादा खुश होना चाहिए कि वो समाधि में उनकी निपुणता है, और अध्यात्म के लिए समाधि ज़्यादा ज़रूरी है बनिस्पत की नींद के। लेकिन मैं देखता हूँ, आश्चर्य सहित देखता हूँ कि दोनों दुखी हो जाते हैं। जो समाधि वाले हैं वो दुखी हो गए, मेरा तो हुआ ही नहीं है, और जो जिनको आउट ऑफ बॉडी एक्सपीरियंस हो रहा है वो भी दुखी हैं, क्योंकि अमृत समाधि में तो समाधि का भी सत्र है, उनको समाधि ठीक से नहीं लग रहा है, वे भी दुखी हैं कि उनको समाधि नहीं लग रही है। इंसान की गजब फितरत है कि जो निगेटिव है उसको पकड़ लेता है, जो नहीं हो रहा है उसको पकड़ लेता है, और जो हो रहा है उस पर उसके लिए अवभाव से नहीं भरता। तो अगर एक मित्र को हुआ, निश्चित आउट ऑफ बॉडी एक्सपीरियंस है, आज्ञा चक्र से उनको निकलना हुआ, तुम भी खुश हो जाओ, तो वो भी करें पता नहीं क्या हुआ। और जिनको नहीं हो रहा है वो भी खुश हो जाओ, समाधि में बड़ी गहराई तुमको मिलेगी। दोनों को मेरा आशीर्वाद, दोनों को बधाई। Let's acknowledge.